नमस्कार, स्वागत है आप सभी का VK NEWS में और मैं हूं आपके साथ दीपिका पांडे। देश के सबसे विवादित शो बिग बॉस सोलह का इंतजार खत्म होने वाला है। बिग बॉस सालों से इंडियन टेलीविजन में बहुचर्चित रियलिटी शो रहा है। दर्शक बाकायदा नए सीजन का इंतजार करते हैं। हाल ही में कलर्स टीवी ने सोशल मीडिया पर बिग बॉस सीजन सोलह का प्रोमो वीडियो रिलीज किया। ये प्रोमो वीडियो शो को लेकर और उत्सुकता बढ़ा रहा है। इस वीडियो में salman khan कहते हैं, पंद्रह साल से बिग बॉस ने सबका गेम देखा, इस बार बिग बॉस अपना गेम दिखाएंगे। सुबह होगी और आसमान में चांद दिखेगा, ग्रेविटी उड़ेगी हवा में और घोड़ा चलेगा सीधी चाल, परछाई भी छोड़ेगी साथ, खेलेगी अपना खेल, क्योंकि इस बार बिग बॉस खुद खेलेंगे। इस सस्पेंस भरे डायलॉग के salman khan ने फैंस को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आखिर होने क्या वाला है। खैर, देखने से तो लगता है कि इस बार का थीम काफी रोमांचक होगा। प्रोमो में दिखाई दे रहा है घर अलग सा रहस्यमयी सा लग रहा है। माना जा रहा है कि बिग बॉस सोलह का घर और नियम सब कुछ अलग होने वाला है, जैसा कि होस्ट salman khan के डायलॉग से ही साफ है। अब देखना होगा कि ये नया थीम, नया अंदाज फैंस को कितना पसंद आता है। अब तक आपने बिग बॉस की उस आवाज को सुना है जो शो की पहचान है, लेकिन अब खुद बिग बॉस शो में हिस्सा ले सकते हैं। प्रोमो वीडियो से यही अंदाजा लगाया जा रहा है कि बिग बॉस के वॉइस आर्टिस्ट रहे अतुल कपूर इस शो में नजर आ सकते हैं। खैर, अभी इसे लेकर शो के मेकर्स ने ऑफिशियल ऐलान नहीं किया है। बता दें कि प्रोमो के जरिए मेकर्स ने बताया है कि वो जल्द ही बिग बॉस सोलह के लिए एपिसोड लाने वाले हैं, लेकिन तारीख का खुलासा नहीं किया है। बिग बॉस सोलह की कंफर्म कंटेस्टेंट लिस्ट तो मेकर्स ने अभी तक रिलीज नहीं की है, मगर माना जा रहा है कि फैसल शेख, उर्फी जावेद, शिविन नारंग, मुनव्वर फारूकी और पूनम पांडे शो में नजर आ सकते हैं। देखना होगा कि फैंस का इंतजार कब खत्म होगा और शो कब रिलीज होगा। साथ ही इस बार का थीम दर्शकों को इंप्रेस कर पाता है या नहीं, ये बड़ा सवाल है। इस खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए VK news.
VK news, राष्ट्र के नाम।